अब हम देखते हैं कि दूसरा प्राथमिक आर्थिक क्रियाकलाप या प्राथमिक व्यवसाय जिसके अंतर्गत हमने बात की थी भोजन का संग्रहण। तो हम जब आखेट की बात कर रहे हैं या भोजन संग्रहण की बात कर रहे हैं तो आखेट में तो पशुओं का अलग-अलग प्रकार के जीव जंतुओं का शिकार किया जाता था और भोजन का जो संग्रहण है वो किया जाता था। और जब हम संग्रहण की बात कर रहे हैं तो वो वनों से मिलने वाली जो अलग-अलग उसके जैसे वृक्ष है तो उसकी पत्तियाँ, कंद, मूल, फल, ये सब के द्वारा इन सभी को संग्रहण करके जो है वो मनुष्य अपना जीवन यापन करता था या भोजन की आपूर्ति करता था। लेकिन तब हम कहें कि उतना अधिक पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता था, क्योंकि जैसे जो आखेट या शिकार किया जाता था तब भी उसकी आवश्यकताएं सीमित थी और चाहे वो संग्रहण भी कर रहा है या वनों से, वनों के अलग-अलग उत्पादों का वो संचय कर रहा है तो भी वो उतनी मात्रा में वनों का विनाश नहीं करते थे। तब ये एक सीमित मात्रा में होता था। लेकिन अब हम वर्तमान समय में देखेंगे तो इसकी मात्रा बहुत बढ़ गई है और इसका भी व्यवसायीकरण जो है वो हो चुका है। और इस व्यवसायीकरण की जब हम बात कर रहे हैं तो व्यवसायीकरण का मतलब क्या है कि फिर इसमें जो भी संचय या जो संग्रहण किया जाएगा वन के अलग-अलग उत्पादों का, चाहे हम छाल की बात करें, हम पत्तियों की बात करें, हम फलों की बात करें, हम बीजों की बात करें, तो ये सभी पदार्थों का संचय या सभी उत्पादों का जो संग्रह है वो लाभ कमाने के उद्देश्य से या आय प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाता है। तब ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है और हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाला है। तो हम बात कर लेते हैं कि ये जो भोजन संग्रह के भी पहले हम देख लें कि कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर इस व्यवसाय को अपनाया जाता है। तो प्रमुख रूप से जब हम विश्व के विश्व में इसके वितरण की बात करें तो यहाँ पर हम देख लेते हैं पहला उच्च अक्षांशीय क्षेत्र और दूसरा निम्न अक्षांशीय क्षेत्र। अभी जैसे हमने आखेट के संबंध में बात की थी, जो शिकार भी है, चाहे हम शिकार कहें या भोजन संग्रहण करें, हाँ, ये दोनों ही जो कार्य हैं वो एक कठोर जलवायु वाले क्षेत्रों में किए जाते हैं। तो अभी हमने कहा चाहे उच्च अक्षांशों की हम बात करें जो बहुत ठंडे क्षेत्र हैं, ठंडे प्रदेश हैं, और फिर हम निम्न अक्षांशों की बात करें जो बहुत ही गर्म क्षेत्र होते हैं। तो उच्च अक्षांशों में भी हम देख लेते हैं आपका पूरा उत्तरी कनाडा, उसके साथ ही उत्तरी यूरेशिया। इस यूरेशिया का मतलब हमको पता है कि यूरोप और एशिया दोनों का ही जो उत्तरी हिस्सा है, ध्रुवीय हिस्सा है, वो क्षेत्र आ जाते हैं। हम बात कर रहे हैं लगभग 60 डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश के ऊपर।
तो उत्तरी कनाडा, उत्तरी यूरेशिया को हम देखते हैं और साथ ही साथ आपका दक्षिणी चिली। दक्षिणी चिली भी इसी उच्च अक्षांशीय क्षेत्र में आता है। तो ये ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर उच्च अक्षांशों के अंतर्गत भोजन का संग्रहण किया जाता है। फिर निम्न अक्षांशों की हम बात करें तो भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, जिसमें अमेज़न बेसिन है ना, अमेज़न नदी के आसपास का पूरा क्षेत्र जो है अमेज़न बेसिन। फिर हम अफ्रीका में आ जाते हैं तो कांगो या इसी नदी को हम जायरे नदी भी कहते हैं। तो कांगो के आसपास का पूरा क्षेत्र जिसे हम कांगो बेसिन कह रहे हैं, इसके साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया के बाद पूरा दक्षिण पूर्वी एशिया का जो आंतरिक हिस्सा है, इन सभी क्षेत्रों में भी भोजन का संग्रहण कार्य जो है वो किया जाता है। अब एक छोटा सा प्रश्न आपसे पूछा जाता है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम पर्पस से भी एक अति लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में। चिकल, चिंगम तो आप सभी खाते होंगे, है ना? तो इसी से संबंधित एक क्वेश्चन मैं पूछती हूँ, चिकल, चिकल क्या है, है ना? तो ये आ, चिकल या आप जो चिंगम खाते हैं ये चिकल से बनता है और चिकल एक प्रकार का वृक्ष से निकलने वाला, पेड़ से निकलने वाला गोंद है। और आ, ये जो गोंद है ये किससे प्राप्त होता है? तो ये जेपोटा वृक्ष आप देख रहे हैं सामने, जेपोटा वृक्ष के दूध से प्राप्त गोंद से चिंगम जो है या चिकल हम जिसे कहते हैं ये बनाया जाता है। प्राथमिक आर्थिक क्रियाकलाप या प्राथमिक व्यवसाय जिसके अंतर्गत हमने बात की थी भोजन का संग्रहण। तो हम जब आखेट की बात कर रहे हैं या भोजन संग्रहण की बात कर रहे हैं तो आखेट में तो पशुओं का, अलग-अलग प्रकार के जीव जंतुओं का शिकार किया जाता था और भोजन का जो संग्रहण है वो किया जाता था। और जब हम संग्रहण की बात कर रहे हैं तो वो वनों से मिलने वाली जो अलग-अलग उसके जैसे वृक्ष है तो उसकी पत्तियां, कंद, मूल, फल, ये सब के द्वारा इन सभी को संग्रहण करके जो है वो मनुष्य अपना जीवन यापन करता था या भोजन की आपूर्ति करता था। लेकिन तब हम कहें कि उतना अधिक पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता था, क्योंकि जैसे जो आखेट या शिकार किया जाता था तब भी उसकी आवश्यकताएं सीमित थी और चाहे वो संग्रहण भी कर रहा है या वनों से, वनों के अलग-अलग उत्पादों का वो संचय कर रहा है तो भी वो उतनी मात्रा में हाँ, वनों का विनाश नहीं करते थे, तब ये एक सीमित मात्रा में होता था। लेकिन अब हम वर्तमान समय में देखेंगे तो इसकी मात्रा बहुत बढ़ गई है और इसका भी व्यवसायीकरण जो है वो हो चुका है। और इस व्यवसायीकरण की जब हम बात कर रहे हैं तो व्यवसायीकरण का मतलब क्या है कि फिर इसमें जो भी संचय या जो संग्रहण किया जाएगा वन के अलग-अलग उत्पादों का, चाहे हम छाल की बात करें, हम पत्तियों की बात करें, हम फलों की बात करें, हम बीजों की बात करें, तो ये सभी पदार्थों का संचय या सभी उत्पादों का जो संग्रह है वो लाभ कमाने के उद्देश्य से या आय प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाता है। तब ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है और हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाला है। तो हम बात कर लेते हैं कि ये जो भोजन संग्रह के भी पहले हम देख लें कि कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर इस व्यवसाय को अपनाया जाता है। तो प्रमुख रूप से जब हम विश्व के विश्व में इसके वितरण की बात करें तो यहाँ पर हम देख लेते हैं पहला उच्च अक्षांशीय क्षेत्र और दूसरा निम्न अक्षांशीय क्षेत्र। अभी जैसे हमने आखेट के संबंध में बात की थी, जो शिकार भी है, चाहे हम शिकार कहें या भोजन संग्रहण करें, हाँ, ये दोनों ही जो कार्य हैं वो एक कठोर जलवायु वाले क्षेत्रों में किए जाते हैं। तो अभी हमने कहा चाहे उच्च अक्षांशों की हम बात करें जो बहुत ठंडे क्षेत्र हैं, ठंडे प्रदेश हैं, और फिर हम निम्न अक्षांशों की बात करें जो बहुत ही गर्म क्षेत्र होते हैं। तो उच्च अक्षांशों में भी हम देख लेते हैं आपका पूरा उत्तरी कनाडा, उसके साथ ही उत्तरी यूरेशिया। इस यूरेशिया का मतलब हमको पता है कि यूरोप और एशिया दोनों का ही जो उत्तरी हिस्सा है, ध्रुवीय हिस्सा है, वो क्षेत्र आ जाते हैं। हम बात कर रहे हैं लगभग 60 डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश के ऊपर। तो आ, उत्तरी कनाडा, उत्तरी यूरेशिया को हम देखते हैं और साथ ही साथ आपका दक्षिणी चिली, दक्षिणी चिली भी इसी उच्च अक्षांशीय क्षेत्र में आता है। तो ये ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर उच्च अक्षांशों के अंतर्गत भोजन का संग्रहण किया जाता है। फिर निम्न अक्षांशों की हम बात करें तो भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, जिसमें अमेज़न बेसिन है ना, अमेज़न नदी के आसपास का पूरा क्षेत्र जो है अमेज़न बेसिन। फिर हम अफ्रीका में आ जाते हैं तो कांगो या इसी नदी को हम जायरे नदी भी कहते हैं। तो कांगो के आसपास का पूरा क्षेत्र जिसे हम कांगो बेसिन कह रहे हैं, इसके साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया के बाद पूरा दक्षिण पूर्वी एशिया का जो आंतरिक हिस्सा है, इन सभी क्षेत्रों में भी भोजन का संग्रहण कार्य जो है वो किया जाता है। तो एक अति लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में आपसे पूछा जा सकता है।
तो हम बात कर रहे थे भोजन संग्रहण की, तो ये संग्रहण में हमने देखा कि भाई आधुनिक समय में भोजन संग्रह के कार्य का बहुत वृहद पैमाने पर, बड़े पैमाने पर व्यवसायीकरण या व्यापारीकरण हो चुका है। और ये जो भी वृक्ष हैं या उनसे प्राप्त उत्पाद हैं, जितने जो कीमती पौधे हैं, उनकी पत्तियों का, छाल का, बीजों का, इन सभी का पौधों से प्राप्त जो उत्पाद हैं उनको बाजार में बेचा जाता है और बेचकर उससे आय प्राप्त की जाती है। और इसी उद्देश्य से ही अभी वर्तमान समय में इसका संग्रहण कार्य किया जाता है। तो हम कुछ की बात कर लेते हैं, जैसे पौधे के जो अलग-अलग भाग होते हैं, हमने कहा जैसे छाल है, तो छाल से आप सभी परिचित हैं और छाल से कुनैन या चमड़ा तैयार किया जाता है, उसके लिए हेल्पफुल होता है। तो कुनैन हम सभी को पता है मलेरिया की दवाई से बनाई जाती है और ये किस वृक्ष से प्राप्त किया जाता है, तो सिनकोना। तो हमने देखा सिनकोना नामक वृक्ष से इसकी छाल से कुनैन और चमड़ा तैयार किया जाता है। पत्तियों से जो है वो अलग-अलग प्रकार के पेय पदार्थ बनाए जाते हैं, जैसे चाय, कॉफ़ी तो आप घर में पीते ही होंगे, है ना। और यहाँ पर आप पिक्चर में देख भी रहे होंगे कि कुछ महिलाएं जो हैं वो चाय की पत्तियों को चुन रही हैं। तो ये एक व्यावसायिक स्तर पर ये कार्य जो है वो संग्रह का कार्य जो है वो किया जाता है। तो पत्तियों से जो अलग-अलग प्रकार के पेय पदार्थ हैं, दवाइयाँ बनाने के लिए इसका उपयोग किया, किया जाता है और साथ ही साथ शक्तिवर्धक जो पदार्थ हैं ये भी बनाने के लिए इन पेड़ की, वृक्ष की पत्तियों का प्रयोग किया जाता है। फिर हम आ, या आपने बहुत अच्छी तरह से इनसे परिचित होंगे, नाम भी सुना होगा और देखा भी होगा। आपके घर में तुलसी तो होती ही है, तुलसी का पौधा, तुलसी देखी होगी आपने, नीम है, आ, इसके बाद चिचिरदा से भी आप जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं वो बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। और आ, शतावर और पुनर्नवा, ये कुछ ऐसे चर्चित नाम हैं जो आपके शक्तिवर्धक आ, हम कहें कि पदार्थ बनाने के लिए, दवाइयाँ, अलग-अलग प्रकार की दवाइयाँ बनाने के लिए, और हमने भी बात की कि चाय और कहवा, ये पेय पदार्थ के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। फिर हम तने जो होते हैं, वृक्ष के तने, इनसे बलाटा है, गोंद है, रबड़ है, ये बनाया जाता है। और इनके बीजों से, अलग-अलग प्रकार के वृक्ष के बीजों से तेल तैयार किया जाता है। तो तेल भी आपने देखा होगा, सनफ्लावर या सूर्यमुखी का पौधा आपने देखा ही होगा और इससे आपको पता है कि इसके बीजों से तेल निकाला जाता है।
मूंगफली का तेल आप प्रयोग करते ही होंगे घर में और मूंगफली खाते भी होंगे, तो मूंगफली जो है इन बीजों से तेल निकाला जाता है। तिल से भी आप बहुत अच्छी तरह तरह से परिचित हैं और आपको ये पता है कि तिल के बीजों से भी इसका तेल जो है वो तैयार किया जाता है। सरसों की फली से भी तेल निकाला जाता है। तो वृक्ष के जो अलग-अलग हम कहें कि इसके अलग-अलग पार्टों का, इसके अलग-अलग भागों का जो उपयोग है वो अलग-अलग तरह की चीज़ों को प्राप्त करने के लिए, बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और अब वर्तमान समय में इसमें आधुनिक तकनीक और प्रौद्योगिकी का भी प्रयोग किया जा रहा है, क्योंकि इसका व्यवसायीकरण जो है वो हो चुका है और इसे बहुत वृहद स्तर पर आय प्राप्त करने के लिए ये कार्य किया जाता है। अब हम कहें कि विश्व स्तर पर हम देखें तो भोजन संग्रहण का बहुत अधिक महत्व नहीं रह गया है। वो क्यों? तो क्योंकि हम देखें इनसे जो प्राप्त हैं, इनसे जो उत्पाद प्राप्त होते हैं, इनको पूरे विश्व के बाजार में बहुत बड़ी आ, हम कहें कि कंपटीशन या प्रतिस्पर्धा का आ, सामना करना पड़ता है। और साथ ही साथ कंपटीशन के साथ ही साथ इनकी जो जगह है आ, उसको कृत्रिम पदार्थों ने ले ली है। जैसे हम कॉटन का कपड़ा पहनते हैं, सूती वस्त्र, तो इन सूती वस्त्रों की जो जगह है वो कृत्रिम रेशों ने ले ली है, पॉलिएस्टर कपड़ों ने ले ली है, क्योंकि ये ज़्यादा मजबूत होते हैं, इनके लिए मेहनत बनाने के लिए मेहनत भी कम करनी पड़ती है। तो कुछ इसी तरह से आ, हम ये कहें कि इनके सब्स्टिट्यूट जो है वो ढूंढ लिए गए हैं, जिसके कारण बहुत बृहद रूप में या विश्व विश्व स्तर पर जो है इन कार्यों का महत्व नहीं रह गया है। अब ये हमने देखा कि आखेट और भोजन संग्रहण। इसके बाद हम बात करते हैं पशुचारण की, जो आपका तीसरा प्रमुख प्राथमिक व्यवसाय है वो है आपका पशुचारण। आखेट या हम कहें कि जो हमने बात की थी शिकार पर जो समूह या मानव समुदाय जो है वो पहले जिस पर निर्भर रहता था आखेट पर या शिकार पर, जब इस समूह या समुदाय ने ये अनुभव किया कि हमें अपने पशुओं के साथ केवल शिकार करने से ही हमारा जीवन यापन नहीं हो सकता, तब इस समुदाय या इन समूहों ने अपने मानव इस मानव समुदाय ने अपने पशुओं को पालने के लिए या इनको पालने के विषय में सोचा या विचार किया। और उन्हें ये अनुभव होने लगा कि हम सिर्फ इन पशुओं का आखेट करके ही अपना जीवन यापन नहीं कर सकते। और तब जो अलग-अलग क्षेत्रों में या हम कहें कि अलग-अलग जलवायु में जो मानव समुदाय रहते थे, फिर हम फिर से बात कर लें कि मध्य अक्षांशों में या अत्यंत शीत क्षेत्रों में, अत्यंत बहुत ज़्यादा गर्म क्षेत्रों में, है ना, तो ये अलग-अलग जलवायु क्षेत्रों में जो रहने वाले समुदाय थे, उन्होंने वहाँ पर जो विशेष रूप से जो पशु आ, मिलते थे उन पशुओं को पहले पालतू बनाया। पालतू बनाया मतलब अपने साथ रखा। फिर इन आ, इन समुदायों के द्वारा इन पशुओं को पालतू बनाकर जो हम कहें कि विकास का प्रारंभिक चरण हम मान सकते हैं, क्योंकि वो अपने पशुओं के साथ रहना सीख गए थे। फिर अब ये किस-किस क्षेत्र में या कौन-कौन से जो पशु हैं उनको इन्होंने पाला, तो हम देख लेते हैं। जो घास के मैदान थे, चूंकि वहाँ पर चारागाह उपलब्ध होते हैं घास के मैदानों में, तो विश्व के जितने भी घास के मैदान हैं वहाँ पर गाय, बैल और घोड़े, इन पशुओं को पाला गया। टुंड्रा क्षेत्रों की हम बात करें तो टुंड्रा क्षेत्र जो बहुत अधिक ठंडे क्षेत्र होते थे, इन ठंडे क्षेत्रों में भेड़ों का और रेंडियर का जो है इन्हें पाला गया या इन्हें पालतू बनाया गया। जो उष्ण मरुस्थल हैं, मतलब बहुत गर्म जो रेगिस्तान है, वहाँ पर ऊँटों को पाला गया। और ऊँट आपको पता ही है कि इसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। फिर जो पर्वतीय ऊंचे-ऊंचे जो पर्वतीय क्षेत्र थे, यहाँ पर याक और लामा, इन पशुओं को पालतू बनाया गया, या ये हम कहें कि वर्तमान समय में भी हम देखें कि इन पशुओं को यहाँ पर पाला जाता है। जब ये आखेट या शिकार करने वाला जो मानव समुदाय था, उन्हें जब ये महसूस हुआ कि सिर्फ शिकार करने से उनका जीवन यापन नहीं हो सकता, तो फिर उन्होंने पशुओं को पालतू बनाकर उनके साथ रहने का सोचा। तो ये जो समुदाय था ये पशुओं को पालने लगे। और जो हम विश्व के अलग-अलग जलवायु क्षेत्र देखते हैं तो पूरे अलग-अलग जलवायु क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार के पशु पाए जाते हैं या मिलते हैं। तो उन जलवायु क्षेत्रों में जो समुदाय रहता था वो वहाँ पर विशेष रूप से जो पशु मिलते थे उनके साथ ही अपना जीवन यापन करने लगे या उनके साथ रहने लगे, उनको पालने लगे।
इसमें भी हम देखते हैं कि जो घास के मैदान हैं, विश्व के जितने भी घास के मैदान हैं, चाहे हम उत्तरी अमेरिका की बात कर लें, हाँ दक्षिणी अमेरिका की बात कर लें, अफ्रीका महाद्वीप में, एशिया महाद्वीप में, फिर वो चाहे प्रेरी हो, पंपाज हो, आ, या फिर हम किसी भी सवाना घास के मैदान की बात करें, विश्व में जितने भी घास के जो मैदान हैं, क्योंकि वहाँ पर प्राकृतिक रूप से एक चारागाह उपलब्ध होता है, तो इसलिए वहाँ पर ऐसे जानवर पाले गए जिन्हें घास की या चारे की अधिक आवश्यकता थी, जैसे कि गाय है, बैल, घोड़े, ये जो है वो घास के मैदान में विशेष रूप से पाले जाते हैं। वहीं हम देखें जो टुंड्रा प्रदेश है, बहुत अधिक ठंडे क्षेत्र हैं, तो इन ठंडे क्षेत्रों में भेड़ें हैं और रेंडियर, इन पशुओं को पाला जाता है। फिर हम जो उष्ण मरुस्थल की बात करते हैं, मतलब जो गर्म रेगिस्तान है, वहाँ पर ऊँटों को पाला जाता है और आपको तो पता ही है कि ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। फिर विश्व के जितने भी ऊंचे-ऊंचे जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, इन पर्वतीय क्षेत्रों में याक और लामा पशुओं को पाला जाता है। तो जो पशुचारण है, या हम कहें कि आप इस पिक्चर में बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे कि एक जो चरवाहा है, ये बहुत सारे पशुओं के समूह को, मतलब किसी एक पशु का जो समूह है उसके साथ जा रहा है उसे चराने के लिए। तो ये जो पशुचारण है ये भी आ, दो तरीके से या दो प्रकार का होता है, आ, उन्हें पालने के तरीके के अनुसार और जीवन निर्वाह या जीवन यापन के तरीके के आधार पर दो प्रकार जो हैं वो इसके दो वर्गीकरण किए जाते हैं। पहला है आपका चलवासी पशुचारण और दूसरा है आपका वाणिज्य पशुपालन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं नोमेडिक हार्डिंग या जिसे हम चलवासी पशुचारण कहते हैं। इसकी क्या विशेषताएं होती हैं या हम किसे कहेंगे? तो चलवासी पशुचारण जो है ये एक पशुओं पर आधारित हम कहें कि जीवन निर्वाह या जीवन जीने की कला है या जीवन यापन करने की आ, आ, हम कहें कि एक तरीका है। फिर जो प्राचीन जीवन निर्वाह व्यवसाय था उनमें से हम एक इसे मान सकते हैं चलवासी पशुचारण को। फिर इसमें जो चरवाहे होते हैं जो अपने पशुओं के साथ चलते हैं, ये चरवाहे अपने भोजन के लिए, आवास के लिए, कपड़ों के लिए, अपने औजार या उपकरण के लिए और यातायात के लिए ये पर्टिकुलर उसी पशुओं पर ही निर्भर रहते हैं जिनको वो पालते हैं।
फिर ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगातार प्रवास करते हैं। ये एक स्थान पर स्थायी रूप से नहीं रहते हैं। ये पशुओं के साथ, अपने पशुओं के समूह के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ प्रवास करते रहते हैं। इसी कारण और इनके एक स्थान पर निवास नहीं करने के कारण, या हम कहें कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के कारण ही हम इन्हें चलवासी कहते हैं। चलवासी चरवाहे या इस व्यवस्था को चलवासी पशुचारण के नाम से जानते हैं, क्योंकि जब ये किसी एक स्थान पर रहते हैं और वहाँ पर की घास जो है वो आ, समाप्त हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, तो वो अपने पशुओं के समूह को आ, घास की या चारे की व्यवस्था के लिए उस स्थान पर लेके जाते हैं जहाँ पर उन्हें प्राकृतिक रूप से चारागाह उपलब्ध होता है। और मैं फिर से बोलना चाहूँगी कि इसी कारण से इन्हें चलवासी भी जो है वो कहा जाता है, या इस व्यवस्था को चलवासी पशुचारण कहा जाता है। अब इस चलवासी पशुचारण के प्रमुख पशु कौन-कौन से होते हैं, तो हम देखते हैं। हम फिर से अलग-अलग जलवायु क्षेत्र की बात कर रहे हैं, तो जलवायु क्षेत्र में भी आपके सामने ये पृथ्वी या ग्लोब आपको नज़र आ रहा होगा, या मैं कहूँ ये पूरा नक्शा विश्व का आपको नज़र आ रहा होगा। इसमें उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है ना, यहाँ पर, या मैं कहूँ कि पर्टिकुलर एक महाद्वीप की बात कर रही हूँ, तो अफ्रीका का उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो है या उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, ये आपको मानचित्र पर बहुत अच्छी तरह से नजर आ रहा होगा। तो उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में गाय और बैल जो है ये प्रमुख पशु होते हैं जिन्हें यहाँ पर पाला जाता है। फिर दूसरा है आपका सहारा और एशिया का मरुस्थल। सहारा आपके अफ्रीका के रेगिस्तान है, अफ्रीका का हम ये कहें पूरे विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। और इसके साथ ही साथ एशिया का जो मरुस्थल है, फिर हम चाहे बात कर लें हमारे भारत के ही थार मरुस्थल की, है ना, तो यहाँ पर इन मरुस्थलीय क्षेत्रों में भेड़ और बकरी और इसके साथ ऊंट जो है वो विशेष रूप से इन्हें पाला जाता है। फिर तिब्बत और इंडीज के जो पर्वतीय भूभाग हैं, मतलब विश्व के जितने भी पर्वतीय भूभाग हैं उनमें भी जो तिब्बत और इंडीज का पर्वतीय भूभाग है वहाँ पर याक और लामा ये दो पशुओं का पालन किया जाता है। इसके बाद आर्कटिक, जो हम बहुत ठंडे क्षेत्र की बात करते हैं, तो पूरा आपका नीचे हम दक्षिणी गोलार्ध में आर्कटिक महाद्वीप या आर्कटिक के अलावा जो उत्तर का उप उत्तरी भूभाग है या आर्कटिक क्षेत्र है, यहाँ पर हम देखते हैं कि जो एस्किमोज हैं, यहाँ पर एक एस्किमोज जनजाति मिलती है। ये एस्किमो जो जनजाति है, ये रेंडियर जो है पशु इनको पालते हैं और रेंडियर जो है वो एस्किमो की स्लेज गाड़ी होती है, इन स्लेज गाड़ी को खींचते हैं। इस पिक्चर में भी आपको साफ नज़र आ रहा होगा जो रेंडियर हैं वो स्लेज गाड़ी को खींचते हुए कैसे क्षेत्रों में, ध्रुवीय या बहुत ही ठंडे शीत प्रदेशों में। तो ये प्रमुख पशु हो गए जो चलवासी पशुचारण के अंतर्गत जिन पशुओं को पाला जाता है। जब ये आखेट या शिकार करने वाला जो मानव समुदाय था, उन्हें जब ये महसूस हुआ कि सिर्फ शिकार करने से उनका जीवन यापन नहीं हो सकता, तो फिर उन्होंने पशुओं को पालतू बनाकर उनके साथ रहने का सोचा। तो ये जो समुदाय था ये पशुओं को पालने लगे और जो हम विश्व के अलग-अलग जलवायु क्षेत्र देखते हैं तो पूरे अलग-अलग जलवायु क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार के पशु पाए जाते हैं या मिलते हैं। तो उन जलवायु क्षेत्रों में जो समुदाय रहता था वो वहाँ पर विशेष रूप से जो पशु मिलते थे उनके साथ ही अपना जीवन यापन करने लगे या उनके साथ रहने लगे, उनको पालने लगे। इसमें भी हम देखते हैं कि जो घास के मैदान हैं, विश्व के जितने भी घास के मैदान हैं, चाहे हम उत्तरी अमेरिका की बात कर लें, हाँ दक्षिणी अमेरिका की बात कर लें, अफ्रीका महाद्वीप में, एशिया महाद्वीप में, फिर वो चाहे प्रेरी हो, पंपाज हो, आ, या फिर हम किसी भी सवाना घास के मैदान की बात करें, विश्व में जितने भी घास के जो मैदान हैं, क्योंकि वहाँ पर प्राकृतिक रूप से एक चारागाह उपलब्ध होता है, तो इसलिए वहाँ पर ऐसे जानवर पाले गए जिन्हें घास की या चारे की अधिक आवश्यकता थी, जैसे कि गाय है, बैल, घोड़े, ये जो है वो घास के मैदान में विशेष रूप से पाले जाते हैं। वहीं हम देखें जो टुंड्रा प्रदेश है, बहुत अधिक ठंडे क्षेत्र हैं, तो इन ठंडे क्षेत्रों में भेड़ें हैं और रेंडियर, इन पशुओं को पाला जाता है। फिर हम जो उष्ण मरुस्थल की बात करते हैं, मतलब जो गर्म रेगिस्तान है, वहाँ पर ऊँटों को पाला जाता है और आपको तो पता ही है कि ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। फिर विश्व के जितने भी ऊंचे-ऊंचे जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, इन पर्वतीय क्षेत्रों में याक और लामा पशुओं को पाला जाता है।